Hi guys, welcome back to my channel. दोस्तों, फेस्टिव सीजन स्टार्ट है और फेस्टिव सीजन के लिए मैं आप लोगों के लिए बहुत ही बढ़िया homemade facial लेके आई हूँ। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक भी कर दीजिएगा, शेयर भी कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। इसको बनाने के लिए मैंने जो भी कुछ इस्तेमाल किया है सब कुछ नेचुरल है, इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। तो यहाँ पर मैंने लिया है नींबू, एप्पल, इसके बाद मैंने लिया है मसूर का दाल जिसको मैंने भिगो के पहले ही रख दिया था। इस facial से बिल्कुल पार्लर जैसा निखार आएगा और आपको इसमें से कुछ भी स्किप नहीं करना है। तो यहाँ पर आपको लेना है मसूर का दाल और फिर मैंने लिया है नारियल पानी। इसके बाद मैंने लिया है गुलाब का फूल और ये बिल्कुल देसी गुलाब है। इसकी पंखुड़ी को मैं अलग कर दूंगी जब मैं इसको पीसूंगी। इसके बाद मैंने लिया है दही और इसके बाद मैंने लिया है एलोवेरा लीफ जिससे कि मैं जेल अलग कर लूँगी। और एक और चीज़ है जो कि मैं लास्ट में ऐड करूँगी, वो है हल्दी पाउडर। तो ये सब आपको लेना है homemade facial बनाने के लिए और आपको इसमें से कुछ भी स्किप नहीं करना है, तभी अच्छा ग्लो आएगा। मेरे कहने पर एक बार इस facial का इस्तेमाल करके ज़रूर देखें, पार्लर से भी ज़्यादा निखार आएगा और आप पार्लर जाना भूल जाएंगे और आप मुझे खुद कमेंट करके बताएंगे कि बहुत अच्छा निखार आया। और यहाँ पर आपको थोड़ा सा चेंज लग रहा है, तो यहाँ पर मैंने एलोवेरा लीफ से जेल अलग कर लिया है और इसके बाद मैंने गुलाब से उसकी पंखुड़ियों को भी अलग कर लिया है, नींबू को कट कर लिया है। और एप्पल को भी मैंने कट कर लिया है। तो चलिए अब इसे ग्राइंडर में पीस लेते हैं। तो देखिए मैं क्या-क्या पहले पीसूंगी और क्या-क्या मैं बाद में ऐड करूंगी। तो यहाँ पर मैंने डाला है मसूर का दाल, कटा हुआ एप्पल, गुलाब की पंखुड़ी, एलोवेरा जेल, दही और नारियल पानी मैं बाद में ऐड करूंगी और नींबू का रस, हल्दी, ये सब मैं बाद में ऐड करूंगी इसका पेस्ट बनाने के बाद। तो चलिए पहले मैं इसका पेस्ट बना लेती हूँ। तो इसे मैंने पीस लिया है और इसे बिल्कुल पतला पीसिए। और अब मैं इसमें ऐड करूंगी नारियल पानी, नींबू का रस, और हल्दी पाउडर और इसे मैं एक अलग बर्तन में ट्रांसफ़र करके और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। इसे आप फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं और एक हफ़्ते तक इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं भी ऐसे ही करती हूँ, मैंने इसे बना लिया है और इसे मैं एक कंटेनर में डाल के और फ्रिज में स्टोर करके रख लूँगी। आप इसे अपने फेस पर, नेक पर, हैंड पर मतलब पूरी बॉडी पर इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ये बॉडी पॉलिशिंग का काम करता है, इससे चेहरे पर निखार आता है। आपको इसका इस्तेमाल कैसे करना है, इसे अपने चेहरे पर लगाइए और लगाकर कम से कम पाँच से दस मिनट तक हल्के हाथों से मसाज कीजिए। फिर इसे अपने चेहरे पर दोबारा लगाइए और लगा के एज ए face pack छोड़ दीजिए और फिर अपने चेहरे को दस मिनट के बाद पानी से धो लीजिए। फिर अपने चेहरे पर कोई भी मॉइस्चराइज़र लगा लीजिए। तो इस तरीके से आपको इसका इस्तेमाल करना है और इसके इस्तेमाल से आपके चेहरे पर तुरंत ग्लो आएगा। और मैं हमेशा अपने लिए ऐसे ही एक हफ्ते के लिए face pack या फिर facial तैयार करके रख लेती हूँ। तो नेक्स्ट टाइम मैं जो भी facial तैयार करूँगी, कोशिश करूँगी कि अब आगे से आप लोगों से वीडियो शेयर करूँ, क्योंकि हमेशा चेंज होता है, एक जैसा नहीं होता है। I hope कि आपको वीडियो पसंद आया हो। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो।